आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hi friends, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है which of the following will show Tyndall effect, ठीक है। तो यहाँ समझिएगा, देखिए Tyndall effect आपका क्या होता है, तो देखिए जब बीम ऑफ लाइट आप जब फॉल करते हैं, बीम ऑफ लाइट जब आप फॉल करते हैं तो ये बीम ऑफ लाइट को जो स्कैटर कर देता है, यहाँ समझिएगा, अगर बीम ऑफ लाइट आपने फॉल किया, ठीक है, जो भी आपका सॉल्यूशन दिया हुआ है और उस सॉल्यूशन ने बीम ऑफ लाइट को स्कैटर कर दिया, स्कैटर्ड, ठीक है, तो यही जो स्कैटरिंग जो होता है बीम ऑफ लाइट का, इस फेनोमेना का नाम आपका क्या होता है, Tyndall effect. इस फेनोमेना को हम लोग क्या बोलते हैं, Tyndall effect बोलते हैं, ठीक है। यहाँ समझिएगा, ये हो गया आपका Tyndall effect, ठीक है, स्कैटर्ड हो जाता है बीम ऑफ लाइट, ठीक है, तो इसको हम लोग Tyndall effect बोलते हैं। अब आगे समझिएगा इस चीज़ को ध्यान से, यहाँ देखिए, अब हम आगे ऑप्शन देखते हैं आपका, ठीक है। अब देखिए ये जो Tyndall effect जो है ये आपका कौन शो करता है, तो ये आपका कोलाइडल सॉल्यूशन, ठीक है, यहाँ समझिएगा Tyndall effect जो है ये आपका किसके द्वारा शो होता है, कोलाइडल सॉल्यूशन के द्वारा शो होता है, ठीक है। अब ये कोलाइडल सॉल्यूशन क्या होता है, ये आपका एक तरह का हेट्रोजीनस मिक्सचर है। हेट्रोजीनस मिक्सचर में आपका क्या होता है, पार्टिकल्स जो होते हैं ये आपका नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं। हेट्रोजीनस मिक्सचर में आपका क्या होता है, पार्टिकल्स नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, मतलब हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन। यहाँ पे हम आपका लिखेंगे नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होता है, ठीक है, यहाँ समझिएगा, ठीक है, नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होता है। और Tyndall effect ये कोलाइडल सॉल्यूशन शो करते हैं। ये हो गया आपका हेट्रोजीनस मिक्सचर, ठीक है, Tyndall effect, colloidal solution. अब हम ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन में क्या है आपका, स्टार्च सॉल्यूशन। तो देखिए यहाँ समझिएगा, स्टार्च सॉल्यूशन जो है ये आपका क्या है, कोलाइडल सॉल्यूशन है। स्टार्च सॉल्यूशन आपका क्या है, कोलाइडल सॉल्यूशन है। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि इसमें क्या होता है, पार्टिकल्स जो होते हैं ये आपका नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, ठीक है। एक बात और आपको जानना है, इसमें जो पार्टिकल्स का साइज जो होता है ये भी हम बता देते हैं। पार्टिकल का साइज जो होता है वो आपका वन से हंड्रेड वन सॉरी वन से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में होता है, ठीक है। यहाँ पे हम इस चीज़ को लिख दे रहे हैं, पार्टिकल्स का साइज कितना होता है आपका, वन से थाउजेंड नैनोमीटर, थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में होता है, ठीक है, यहाँ समझिएगा। तो स्टार्च सॉल्यूशन ये आपका कोलाइडल सॉल्यूशन है, क्योंकि इसमें क्या है, पार्टिकल्स जो है आपका नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है। इसमें क्या होता है, पार्टिकल्स नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट, मतलब हेट्रोजीनस मिक्सचर है एक तरह से, पार्टिकल्स नॉन यूनिफॉर्मली यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, ठीक है। और अभी हमने बताया ये Tyndall effect आपका कोलाइडल सॉल्यूशन शो करते हैं, ठीक है। तो स्टार्च सॉल्यूशन ये आपका Tyndall effect शो करेगा, ये आपका Tyndall effect यहाँ पे शो करेगा, ठीक है, यहाँ समझिएगा। तो ये हो गया आपका Tyndall effect स्टार्च सॉल्यूशन, ठीक है, यहाँ समझिएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन तो आपका करेक्ट हो गया, यहाँ देखिए फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया स्टार्च सॉल्यूशन। अगला देखते हैं अब हम next option sodium chloride solution. अब यहाँ समझिएगा, देखिए सेकंड ऑप्शन का हम बात कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका क्या दिया हुआ है, sodium chloride solution. Sodium chloride solution आपका क्या है, ट्रू सॉल्यूशन है, ठीक है। ये आपका क्या है, ट्रू सॉल्यूशन। रीजन क्या है इसका, तो रीजन ये है क्योंकि इसमें पार्टिकल्स जो होते हैं आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं सॉल्यूशन में। पार्टिकल्स आपका क्या होते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं सॉल्यूशन में, ठीक है। तो इसलिए और, और हमने क्या बताया, और ट्रू सॉल्यूशन जो होता है ये आपका, ये आपका Tyndall effect शो नहीं करता है, ठीक है, इसलिए सेकंड ऑप्शन आपका गलत हो गया। तो यहाँ देखिए सेकंड ऑप्शन आपका रॉन्ग हो गया। अगला देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आपका क्या है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, ठीक है, यहाँ समझिएगा। थर्ड ऑप्शन का अब हम बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ देखिए यहाँ थर्ड ऑप्शन में आपका क्या दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है आपका कॉपर सल्फेट। तो देखिए ये जो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन का जो है यहाँ जो दिया हुआ है आपका कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन जो है ये आपका क्या फॉर्म करता है, ट्रू सॉल्यूशन फॉर्म करता है, ठीक है। ये आपका ट्रू सॉल्यूशन फॉर्म करता है। इसका रीजन यही है कि ये, ये जो है ये आपका किस टाइप, ये आपका इसमें क्या होते हैं, पार्टिकल्स जो होते हैं आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, ठीक है। पार्टिकल्स जो रहते हैं ये आपका क्या रहते हैं इसमें, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, ठीक है। तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट का मतलब किस तरह का मिक्सचर हो गया, होमोजीनस मिक्सचर, होमोजीनस मिक्सचर हो गया, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, होमोजीनस मिक्सचर हो गया। यहाँ देखिए, और ये आपका क्या है, ट्रू सॉल्यूशन। तो ट्रू सॉल्यूशन आपका Tyndall effect शो नहीं करता, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। तो यहाँ देखिए थर्ड ऑप्शन आपका गलत हो गया। फोर्थ ऑप्शन क्या है आपका, शुगर सॉल्यूशन, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ बता रहे हैं, देखिए शुगर सॉल्यूशन। तो शुगर सॉल्यूशन जो है ये भी आपका क्या है, ट्रू सॉल्यूशन होता है, ट्रू सॉल्यूशन होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, शुगर जो होता है ये आपका सॉल्यूशन में डिजॉल्व हो जाता है, ठीक है। ये आपका क्या होता है, डिजॉल्व हो जाता है, और इसमें पार्टिकल्स जो होते हैं ये आपके क्या होते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, ठीक है, सॉल्यूशन में।
तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट का मतलब क्या हम बोल सकते हैं, जो अभी हमने बताया था कि आपका क्या है, होमोजीनस, होमोजीनस मिक्सचर, ठीक है, यहाँ समझिएगा होमोजीनस मिक्सचर, ठीक है। तो यहाँ देखिए, और हम लोग जानते हैं कि ये देखिए ये होमोजीनस मिक्सचर हो गया और क्या है ये ट्रू सॉल्यूशन। तो देखिए ट्रू सॉल्यूशन आपका Tyndall effect शो करता नहीं है, ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। यहाँ देखिए, तो देखिए आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ यहाँ पे, ऑप्शन फर्स्ट आपका करेक्ट हो गया।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।